साथियों, वास्तु के बहुत सारे टॉपिक ऐसे होते हैं जिनको आपकी जो ईमेल होती है, आपके जो कमेंट्स होते हैं, वो हिला देते हैं बुरी तरह से। एक टॉपिक सुनते रहे सब लोग कि साउथ अच्छा नहीं है, वेस्ट अच्छा नहीं है, साउथ अच्छा नहीं, वेस्ट अच्छा नहीं, साउथ वेस्ट सबसे ज़्यादा नेगेटिव या सबसे ज़्यादा बेकार। तो सवाल आ गया मेरे पास एक बच्चे का, उसने कहा सर अगर इतना ही गंदा है साउथ वेस्ट तो आप मेरे पापा का रूम क्यों डाल रहे हैं साउथ वेस्ट में? साथियों, सवाल में बहुत ज़्यादा जान और बिल्कुल वाजिब सवाल। वास्तु क्या कहता है? आइए Dr Anand Bhardwaj आपके मन से इसके बारे में जितने भी पढ़ते हैं हर परत दर परत आपको क्लियर करता रहेगा कि ये इसका कारण क्या है और जिस दिशा को आप सबसे गंदा मान रहे हैं वही तो सबसे अच्छी है। क्या है कमाल वास्तु में? आइए करते हैं बात साउथ वेस्ट के बारे में।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी Vastu Consultant, Vastu shastra के एनसाइक्लोपीडिया Dr Anand Bhardwaj.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका मेरे इस खास कार्यक्रम में, मेरे चैनल पर जो वास्तु के बारे में बताता है आपको बहुत एडवांस बातें, और उन टॉपिक को मैं लेता हूं, टच करता हूं जो कि आपके मन को बहुत बार हिलाती रहती हैं, परेशान करती रहती हैं, जवाब नहीं मिलता और घुमा देते हैं वास्तु वाले इधर उधर। जब आप पूछते हैं इसका कारण क्या है तो वास्तु कंसल्टेंट क्या कहता है, मैंने शास्त्र पढ़े, मैंने ग्रंथ पढ़े, मैंने ये पढ़ा, मैंने वो पढ़ा, जवाब नहीं देते सही तरह से। लेकिन आपको पता है वास्तु हमेशा लॉजिक पर चलता है, इसके पीछे साइंस है, इसके पीछे ऑथेंटिसिटी है, कोई माने या ना माने। आइए बात करते हैं आपसे मास्टर बेडरूम के बारे में। मास्टर बेडरूम सबसे गंदी दिशा में क्यों? जैसे मैंने आपसे कहा था, किसी बच्चे ने सवाल डाल दिया कि सर आपने जो बताया कि साउथ वेस्ट में, दक्षिण पश्चिम में डालो हमारे पापा का, हमारे पेरेंट्स का, माता पिता का, हमारे मम्मी डैडी का बेडरूम डाल दो साउथ वेस्ट में। और उधर मैं देख रही हूँ, आपकी बहुत सारे वीडियो देख रही हूँ कि आपने जो है बताया है कि जो अच्छी दिशाएं होती हैं वो नॉर्थ और ईस्ट होती है, पूरब और उत्तर होती हैं। प्लीज़ थोड़ा सा क्लियर कर दो हमें, मैं तो कंफ्यूज हूँ, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हूँ। आइए कंफ्यूजन दूर करते हैं आपका बहुत अच्छी तरह से लॉजिकली। देखिए, सबसे पहले तो आप ध्यान करेंगे कि कोई भी जो है मास्टर बेडरूम हमारा जो बनता है वो हम साउथ वेस्ट में बनाते क्यों हैं? साउथ वेस्ट में क्यों बनाते हैं? देखिए, सबसे पहले देखिए गुण क्या होता है साउथ और वेस्ट का। साउथ और वेस्ट का जो गुण होता है वो ये है कि ये देखिए, ये कोई भी जो है आपने देखा वास्तु की जो बात हम करते हैं तो कुछ इस तरह की चीज़ें आपके सामने आती रहती हैं। ठीक है, ये आपके सामने आई। अब देखिए इसमें प्लस और माइनस बिल्कुल ठीक। प्लस डायरेक्शंस क्या होती हैं? नॉर्थ, नॉर्थ से अच्छी अच्छी एनर्जी आती है, कूल डायरेक्शन होती है। लोग कहते हैं इधर गंगा है, इधर हिमालय है, इधर वो है, जो भी आपकी श्रद्धा, आपका विश्वास, लेकिन साइंस ये कहती है कूल डायरेक्शन होती है नॉर्थ। तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो नॉर्थ है हमारी, ये जो है हमारी, ये डायरेक्शन है हमारी पॉजिटिव, ये डायरेक्शन है हमारी पॉजिटिव। ये देखिए, ये पॉजिटिव डायरेक्शन जहां से पॉजिटिव एनर्जी ग्रीन कलर से दिखा रहा हूं, ये आएगी। ईस्ट भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, वो भी पॉजिटिव, दोनों ही दिशाएं पॉजिटिव। अब लेकिन ये भी आपने सुना है कि जो साउथ और वेस्ट होती है बहुत अच्छी दिशाएं नहीं होती हैं, दक्षिण और पश्चिम बहुत अच्छी दिशाएं नहीं होती हैं, वहां से अगर आएगी तो नेगेटिव एनर्जी आएगी, इसीलिए मैंने रेड कलर से मार्क कर दिया समझाने के लिए। अब इसका औचित्य क्या है इसके पीछे? हमने क्या कहा, हमने आपसे कहा कि आपका जो मास्टर बेडरूम बनेगा, पेरेंट्स का, मम्मी डैडी का, माता पिता का, जो घर के बड़े हैं उनका जो बेडरूम बनेगा वो बनेगा साउथ में, वेस्ट में और साउथ वेस्ट में। ये जगह बहुत अच्छी है, देखिए ये सब जगह आपके मास्टर बेडरूम के लिए बहुत अच्छी। अब क्या होगा, ठीक है ये बहुत अच्छी, तो फिर यहाँ पर बेडरूम क्यों बनाएं? अब मैं आपको बताता हूँ होगा क्या। ये होगा कि जब आप, आप अपने घर में दिशाएं देखेंगे तो वो जो दिशाएं हैं वो दिशाएं कुछ इस तरह से आपको मिल जाएंगी। ये देखिए, ये दिशाएं आपको कुछ इस तरह से मिलेंगी। ये जो पहली स्लाइड में मैंने आपको दिखाया था लगभग वही सब कुछ, कुछ भी नया नहीं, सब कुछ वही मैंने बताया था कि जो पॉजिटिव डायरेक्शंस होती हैं वो क्या होती हैं कि वो होती हैं हमेशा नॉर्थ और ईस्ट। अब देखिए यहाँ पर आती है बात कि इसके पीछे लॉजिक बताओ भारद्वाज जी। लॉजिक बड़ा आसान, बहुत ही आसान। मैं हम आपको वास्तु में दो बातें एक साथ बताते हैं। पहली बात कि पॉजिटिव वाइब्रेशंस हमेशा नॉर्थ से और ईस्ट से, पूरब और उत्तर से आती हैं, प्लस ये सब प्लस एनर्जी आपके पास आएगी, और नेगेटिव एनर्जी आती है हमेशा साउथ से और वेस्ट से। ये देखिए सब नेगेटिव एनर्जी आने का रास्ता। अब मैं आपका ध्यान उस तरफ लेके जाता हूं कि जहां पर हम एनर्जी को ब्लॉक करने की बात करते हैं, बैलेंस करने की बात करते हैं, अरेस्ट करने की बात करते हैं और उसके सामने बैरियर खड़े कर देते हैं।
कैसे हो जाती है साउथ वेस्ट, दक्षिण पश्चिम सबसे अच्छी दिशा स्टेबिलिटी की सीनर्टी, सीनर्टी के लिए कैसे हो जाती है, बड़ों के लिए बहुत अच्छी। अब देखिए ध्यान देना, हम दो बातें बोलते हैं, एक तरफ तुमने बोला ये अच्छी दिशाएं, ये नेगेटिव दिशाएं। इसके बाद और यहाँ से आपने ब्लॉक करने की कोशिश करनी है, हो सके तो विंडो बनाओ, लेकिन छोटी सी विंडो बनाओ। यहाँ पर छोटी सी विंडो, यहाँ पे छोटी सी विंडो, और यहाँ पर दिल खोल के बनाओ, खूब बड़ी बड़ी विंडो बनाओ। अब जब यहाँ पे बड़ी बड़ी विंडो बनेगी हमारी, तो बड़ी सीधी सी बात है कि वो जो विंडो होंगी यहाँ से पॉजिटिव एनर्जी ज़्यादा आएगी और यहाँ पर आने के बाद बिल्कुल पूरी तरह से बंद हो जाएगी। साउथ को वेस्ट को बंद करो, नॉर्थ और ईस्ट को खोलो, तब क्या होगा, तब शॉवर्स होंगी। देखिए ये क्या है, एनर्जी के चलने का रास्ता क्या हो रहा है, ये देखिए इस तरह से एनर्जी आ रही है और आने के बाद ये सब की सब यहाँ पर इकट्ठी होती चली जा रही है साउथ वेस्ट में, अगर आपने इसको निकलने का रास्ता बंद किया हुआ है। ये है इसके पीछे लॉजिक। पर इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे विंडो नहीं बनानी। फार्मूला ये होता है कि जितनी विंडो नॉर्थ में है उसकी 25 परसेंट, पच्चीस परसेंट एरिया आप साउथ में ले सकते हैं। जितनी विंडो आपकी ईस्ट में बनती है उसकी 25 परसेंट, पच्चीस परसेंट विंडो आप वेस्ट में ले सकते हैं। ये होता है फार्मूला। अब इसके बाद आगे चलते हैं आपको लेके। अब यहाँ पर क्या बनाते हैं, यहाँ पर हम बनाते हैं बेडरूम। आपको पता ही है कि यहाँ पर बेडरूम बन जाता है। तो जब बेडरूम यहाँ बनेगा तो देखिए फिर से वही बेडरूम। अब क्या होता है कि जैसे बेड हमारा सरहाना हमने लिया हुआ है साउथ में, ये दिशा जो आप देख रहे हैं सामने, ये जो है ना, ये है साउथ, दक्षिण दिशा है ये, ठीक है, दक्षिण में सिर किया हुआ है। अब क्या है कि इस रूम में जो भी एनर्जी आ रही है, आप देख रहे हैं जो भी एनर्जी आ रही है वो सब की सब नॉर्थ से और ईस्ट से, पूरब से और उत्तर से यहाँ पर आ रही है पूरी की पूरी। और आने के बाद क्या हुआ, देखिए इसका पूरा का पूरा साउथ और पूरा का पूरा वेस्ट को हमने जो है ब्लॉक किया हुआ है दीवारों से। वहाँ पर मोटी मोटी दीवारें हैं और भारी पर्दे यूज़ किए हुए हैं। खिड़कियों की संख्या बनाने में हमने कंजूसी की साउथ में और वेस्ट में, दक्षिण में और पश्चिम में। तो क्या हुआ, जैसे मैंने बताया था पिछले स्लाइड में, वो सारी की सारी जो पॉजिटिव एनर्जी नॉर्थ और ईस्ट से आ रही है वो सबकी सब आके जब उसको बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिलेगा तो कहाँ जाएगी, वो साउथ वेस्ट में इकट्ठी हो जाएगी। कितना आसान तरीका मैंने आपको बता दिया। तो ये जो है इस तरह से चलेगी। इसके बाद आते हैं हम, ये भी बेडरूम है, इसमें भी साउथ और वेस्ट को ब्लॉक किया हुआ पूरी तरह से, क्योंकि ये जगह जो है, ये भी जो जगह है, ये भी नॉर्थ और ईस्ट फेसिंग है। फेसिंग कोई भी हो, फेसिंग से फ़र्क नहीं पड़ता, कहीं की भी फेसिंग हो, ये सिद्धांत हर जगह पे सेम काम करते हैं। इसके बाद आते हैं, ये वही बेडरूम है। इस तरह से ये कुछ एग्जांपल्स हैं जहाँ पर कि साइड के ऊपर काम हुआ और इस तरह से एनर्जी को ब्लॉक किया गया और बहुत अच्छा कंफर्टेबल, आपको तो देख के लग रहा होगा कि बहुत ज़्यादा कोजी है, बहुत अच्छी जगह। इसके बाद आते हैं उस पॉइंट पर। अब देखिए ये एक बेडरूम है किसी का, लेआउट प्लान किसी का है, पूरा का पूरा लेआउट प्लान। इस लेआउट प्लान में देखिए, पहली बात तो मैं आपको बताता हूँ, किसी भी लेआउट प्लान को आप ये मत समझना कि हर दिशा में हर जगह पर कैसे फिट कर दो, आपका घर कैसे बने, plot कैसा, उसको ऐसे चिपकाना नहीं है आपने। लेकिन ये जो plot आप देख रहे हैं, ये जो भूखंड है, ये जो है, ये है हमारा इधर सामने, इधर ईस्ट पड़ता है, यहाँ पर ईस्ट पड़ता है, दिस इज़ ईस्ट, पूरब है, और यहाँ पर उत्तर पड़ जाता है, नॉर्थ पड़ता है, इधर पड़ता है दक्षिण, साउथ, दक्षिण भी लिख देते हैं, और ये हमारा जो है पश्चिम पड़ जाएगा, वेस्ट दिशा पड़ेगी। अब देखिए जो मैंने बताया था कितना बढ़िया कॉम्बिनेशन आ रहा है इस ड्राइंग के अंदर, इस लेआउट के अंदर। जो मास्टर बेडरूम है वो आप देख रहे हैं कि साउथ वेस्ट में है, दक्षिण पश्चिम के अंदर है। ये जो सिद्धांत है, चाहे plot लंबा हो कुछ भी हो, यहाँ पे कोई गोले वोले बना के नहीं चलना आपने, कोई चक्कर वक्कर के चक्कर में नहीं पड़ना है। अपने वास्तु को जो है, जो हमारा जो ट्रेडिशनल वास्तु है हमारा, उसको फॉलो करना। देखिए इसमें जो है ये साउथ वेस्ट हमारा कहाँ पर आ गया, ये हमारा साउथ वेस्ट आ गया। अब इसमें क्या हो रहा है देखिए, ये ईस्ट से जो है ना, देखिए दिल खोल के बड़ी बड़ी खिड़कियाँ, बड़ी बड़ी खिड़कियाँ हमने जो है इसमें दिल खोल के लगा रखी हैं नॉर्थ में। ये देखो पूरब दिशा में खूब खिड़कियाँ हैं, आप देख रहे हैं, कोई कंजूसी नहीं खिड़कियां बनाने में, उत्तर दिशा में पूरब में कोई कंजूसी नहीं, बहुत सारी विंडो बना रखी हैं। और एट द सेम टाइम आपने देखा कि यहाँ पर जहाँ विंडो नहीं चाहिए थी, यहाँ पर कोई देखो एक विंडो यहाँ पर ली है और एक विंडो यहाँ पर ली है, साउथ वेस्ट में कोई नहीं। इस कमरे को लाइट यहाँ से मिल जाएगी, इजीली मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर लाइट की कोई खास जरूरत नहीं पड़ती, तो यहाँ से ली। अब आप देखिए आपका दिल क्या कह रहा है कि सारी जितनी भी एनर्जी आई, जितनी भी एनर्जी पूरब से आई, जितने भी उत्तर से आई, वो सब के सब आकर के कहाँ गई, ये भंडार बन गया, ये पूरा का पूरा भंडार बन गया पॉजिटिव एनर्जी का। कितना आसान। जब तक हम वास्तु के किसी भी तथ्य के लिए, किसी फैक्टर के लिए, फैक्ट के लिए, जब तक उसकी गहराई में, उसकी तह में नहीं जाएंगे, तब तक माइंड हमारा उड़ता रहेगा, भागता रहेगा, हम सोचते रहेंगे ये क्या हो रहा है, ऐसा क्यों होता है। एक तरफ ये बोलते हैं वास्तु वाले, एक तरफ ये बोलते हैं। साथ ही यही तो विशेषता है मेरी, जो बताते हैं लॉजिकल बताते हैं और समझाते हैं आपको कुछ कारण बता के, बिना लॉजिकल कुछ भी नहीं होता। इसीलिए तो जुड़े आप मुझसे। और हाँ, अगर आपने मेरा चैनल आज पहली बार देखा था तो आपका दिल कह रहा होगा कि भारद्वाज जी का चैनल तो ऐसा है, इसको तुरंत अभी सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे साथ में जो है आप बेल का जो है आइकन दबाएंगे तो आपके पास इंफॉर्मेशन आती रहेगी, जैसे ही आएगी नोटिफिकेशन आपके पास आएगा और आप देखते रहेंगे। हर वीडियो को देखिए, मन से वास्तु के जितने भी मिथ हैं सब निकाल दो, सब फेंक दो निकाल के, मन को साफ करो वास्तु की तरफ से। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करता हूँ मैं और एक नया टॉपिक लूँगा इसी तरह से कोई लॉजिकल। अगले वीडियो में फिर से मुलाकात करता हूँ, तब तक के लिए दें मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you and take care.